नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए दोस्तों, अब हम जो है एक अगली सीट में काम करने वाले हैं जिसका नाम है आ, आप जो है एक प्रकार से टैक्स पे कर सकते कि नहीं, वो आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके बताना है। कैलकुलेट करके मतलब आपको इफ़ कंडीशन यहाँ पे भी लगाना है, तो बोर्ड भी हम साथ में चेक कर लेंगे, ठीक है, या फिर जो है हम सिर्फ टैक्स बस का काम कर लेते पहले। तो हम एक सीट को डिज़ाइन करते हैं। तो सीट को डिज़ाइन करने का सबसे पहला तरीका है कि जो नीचे आप सीट आपने लिखे हो उसको आप राइट क्लिक करके रीनेम कर दीजिए। रीनेम कर दीजिए मतलब आप जो है आ, एक नाम लिख दीजिए यहाँ पे tax payer sheet, tax payer sheet. अब सीट तो है ही वो, सिर्फ टैक्स पेयर नाम लिख सकते हैं। उसके बाद आपको कहाँ चलना है, लेआउट में जाना है, ओरिएंटेशन में पोर्ट्रेट, साइज़ में जाकर ए फोर और मार्जिन में जाकर आपको नॉर्मल, ठीक है। ये आपका ए फोर साइज़ का पेज यहाँ पे आ चुका है। एक लाइन हम ऊपर छोड़ देते हैं और नीचे हम लिखते हैं क्या, सीरियल नंबर, नेम। इसके अलावा हम लिख सकते हैं क्या यहाँ पे सैलरी, सैलरी लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ नीचे लिख देते हैं हम क्या, मतलब एक साइड में लिख देते हैं एज, एज और सैलरी के अनुसार वो जो है टैक्स पे करना चाहिए, ठीक है। मतलब या तो फिर हम कंट्री चेक कर लेते हैं, कंट्री भी चेक करा सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, आ, यही रहने देते हैं, ठीक। आप चाहे तो वहाँ कंट्री लिख सकते हैं। दो कंडीशन हमको लगाना है, सिंपल सी बात है। उसके अकॉर्डिंग हमको क्या करना है, टैक्स पे करना है, ठीक है। यहाँ पे टैक्स के नीचे हमको कन, जो कंडीशन है यानी कि फार्मूला लगाना है या फंक्शन लगाना है नीचे, तो हम ऊपर क्या लिख लेते हैं, हेडिंग लिख लेते हैं। हेडिंग यहाँ पे आ, मर्ज कर देते हैं। मर्ज करने के बाद हम कर देते हैं टैक्स पेयर सीट। क्या कर देते हैं यहाँ पे, टैक्स पेयर सीट, और इनको जो है थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। ये हमारा जो है पहला टास्क होता है और थोड़ा सा हम जो है इसको आ, क्या कर लेते हैं यहाँ पे फैला देते हैं, ठीक है। अब सीरियल नंबर आपका छोटा चाहिए, सीरियल नंबर को बस छोटा कर दीजिए, बाकी चीज़ों को जो है आप वैसे रहने दीजिए। और इसको जो है सेंटर अलाइनमेंट यहाँ मिडिल कर दीजिए। इसको थोड़ा सा टैक्स पेयर को थोड़ा सा बोल्ड करके और बड़ा कर दीजिए। इसको जो है हम क्या कर देते हैं, बैकग्राउंड में यहाँ पे डार्क कलर कर देते हैं और यहाँ पे हम लाइट कलर कर देते हैं। और टेक्स्ट को हम जो है थोड़ा सा अलग यहाँ इंडिकेट कर देते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। और ये जो ये वाली जो सीट है, मतलब ये हेडिंग है, इनको हम कर देते हैं क्या, नॉर्मली हम यहाँ पे दस लोगों का यहाँ टैक्स पे करने का जो है सीट बनाते हैं। तो एक से लेके दस तक का आपको ऑटो फिल कर लेना है, ये ऑटो फिल आपको बनता ही है, ठीक है। यहाँ से हम जो है ऑटो फिल कर लिए, ठीक है। और नीचे आपको नाम लिखना है, यहाँ पे साइड में, साइड में नाम लिख दीजिए क्या, इस प्रकार से आप नाम लिख दीजिए, ये हमने नाम लिख दिए, ठीक है। इस प्रकार से हम नाम लिख देते। नेक्स्ट नाम लिख देते हैं हम सुमित, अजीत, मुकेश, ठीक है। ये हम जो है, चलिए एक और नाम लिख देते राजेश। अब यहाँ सैलरी हमको देना है, ठीक है। तो सैलरी एक निश्चित होना चाहिए कि जैसे मान लो हम एक सैलरी माप लेते हैं कि जो व्यक्ति तीस हज़ार से ज़्यादा या फिर पचास हज़ार से ज़्यादा मंथली कमाता है, ठीक है, तो उसकी साल में कितनी इनकम हो रही है। तो देखिए बारह महीने होते हैं, यानी कि पाँच लाख से ज़्यादा हो जाएगी। तो पचास हज़ार से ज़्यादा जो कमाता है वो क्या होना चाहिए, ऑटोमेटिक वो जो है, अच्छा पचास हज़ार से ज़्यादा ठीक है, जिसकी एज अठारह से अधिक हो गई है वो हमारा यहाँ पे टैक्स देना चाहिए। तो पहला तो हमको सैलरी चेक कराना है, दूसरी चीज़ यहाँ चेक कराना क्या, हमको एज, दोनों चीज़ यहाँ चेक हो जाएगी। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ टैक्स पे होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे क्या करना है, आंसर देना है, किसके अनुसार, फंक्शन के अनुसार। तो चलिए एज हम फिल कर लेते हैं और सैलरी फिल कर लेते हैं। मान लो किसी की सैलरी कितनी है, चालीस हज़ार ही है, तो चालीस हज़ार के अकॉर्डिंग कितना हो रहा है, ये भी लगभग पाँच लाख हो जाएगा, ठीक है। पचास हज़ार को हमको कैलकुलेट करना है। मान लो किसी की फोर्टी एट थाउजेंड है, किसी की फिफ्टी फाइव थाउजेंड है, ठीक है, किसी की सिक्सटी है, और किसी की हम दे देते हैं यहाँ पे कितनी है, मान लो किसी व्यक्ति की पैंतीस हज़ार है, ठीक है, किसी की यहाँ दे देते हैं हम क्या सत्तर हज़ार। तो यहाँ नेक्स्ट जो पर्सन है उसकी हम दे देते हैं यहाँ पे सत्तर हज़ार, किसी की अस्सी हज़ार है, किसी की नब्बे हज़ार है, और यहाँ किसी की अस्सी हज़ार। तो जो व्यक्ति पचास है और पचास से बड़ा है और जिसकी एज अठारह से ऊपर है वो हमारा यहाँ पर टैक्स देना चाहिए, नहीं तो नहीं देना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम दे देते हैं इसकी अठारह, किसी की दे देते हैं सोलह। अच्छा सोलह वाले की सैलरी इतनी नहीं होगी, पर हम एक नॉर्मली चेक करा रहे हैं, या फिर हम यहाँ क्या रख लेते हैं, चलो यहाँ पे हम जो है कंट्री रख लेते हैं, ठीक है, कंट्री रख लेते हैं, और इस कंट्री वाले सेल को हम जो है इस साइड लाकर छोड़ देते हैं। किसको, इसको, इसको लाकर जो है हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे इसको लाकर इस साइड छोड़ दीजिए, कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है, और इसको हम जो है डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ कंट्री हम दे देते हैं, जैसे आ, इंडिया का है, चाइना का है, नेपाल, यूएसए, इंडिया, ठीक है, यहाँ पे भी इंडिया, फिर यूएसए, फिर इंडिया, फिर इंडिया, फिर इंडिया और फिर इंडिया, ठीक है। हम नॉर्मली एक इफ़ कंडीशन के यूज़ होना चाहिए, इसलिए ये सीट को बना रहा है, हालांकि इस सीट को बनाने का कोई औचित्य नहीं है, ठीक है, परंतु हमको इफ़ जो फंक्शन है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो जैसे हम यहाँ उदाहरण देखते हैं, अगर इंडिया का है और इसकी सैलरी पचास हज़ार या उससे बड़ी है तो सिंपल सी बात, वो क्या देना चाहिए, टैक्स देना चाहिए, नहीं तो नहीं देना चाहिए, ठीक है। चलिए हम कंडीशन लगाते हैं, वही कंडीशन लगेगी जो इसके पहले मैंने एक सीट बनाया था आपको, इफ़ लगाना ही है, और इस सेल का एड्रेस यानी कि सी थ्री, सी थ्री बराबर है किसके, डबल कोट के अंदर आपको इंडिया लिखना है सेम टू सेम। अगर सी थ्री बराबर है इंडिया के तो ट्रू वैल्यू में हमको डायरेक्ट आंसर ना लिखकर क्या लगाना है, जो डी थ्री है उसकी कंडीशन लगाना है। तो फिर से आप इफ लगाइए, bracket start, D three, D three बड़ा है या बराबर किसके, फिफ्टी थाउजेंड के, तो यहाँ पे आपको कॉमा लगा के देना है यस you can, मतलब हम दे देते हैं कि टैक्स पे करना है। आप हिंदी में लिख लो, इंग्लिश में लिख लो, जैसे भी, यू कैन पे टैक्स, इस प्रकार से हमने जो है लिख दिए। पर यदि वो इंडिया का है और पचास हज़ार से कम उसकी सैलरी है, मतलब ये कंडीशन गलत हो जाती है, तो गलत वाली कंडीशन वैल्यू इफ फॉल्स, तो you can, you can pay tax, इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। ये तो हो गई हमारी किसकी, डी थ्री जब गलत होगा तो सही होगा तो इसकी कंडीशन सही वाली हो गई, गलत होगा तो उसकी कंडीशन गलत वाली हो गई। पर अगर इंडिया का नहीं है तो कॉमा लगा के हमको देना है क्या है, रॉन्ग कंडीशन। क्या देंगे, रॉन्ग कंडीशन। और रॉन्ग कंडीशन देखें हम जो है इसको डबल कोट से बंद कर देंगे और ब्रैकेट एंटर। ठीक, जब हम एंटर करेंगे तो आप देखिए यहाँ मैं इनके जो सेल है थोड़े से चौड़ाई में कम कर देता हूँ, तो उससे क्या होगा, इस सेल को हम जो है थोड़ा सा फैला सकते हैं। आप देखिए yes you can pay tax, कब, जब पचास हज़ार है। पर वही चीज़ अगर मैं नीचे लिखूँगा कैसे, यहाँ पे अगर यहाँ नीचे लिखता हूँ, ये देखिए इस प्रकार मैं ड्रैग कर देता हूँ, तो किसी में देखिए रॉन्ग कंडीशन आ रही, किसी में यू कैन पे टैक्स आ रहा है, यू किसी में यू कैन पे टैक्स आ रहा है। क्यों? क्योंकि इंडिया का है और पचास हज़ार से नीचे है तो यू कैन पे टैक्स। तो ये तो हमारी कंडीशन हो गई। आप समझ लीजिए कंडीशन को फिर से, हमने कंडीशन लगाए हैं अगर इंडिया का है और यदि वो पचास हज़ार से ज़्यादा या उसके बराबर कमा रहा है तो वो टैक्स पे कर सकता, नहीं तो नहीं कर सकता। पर यदि इंडिया का नहीं है तो डायरेक्ट कंडीशन रॉन्ग कंडीशन दिखाएगा। ठीक है, तो ये हमने सब में लगा दिए, ऑटोमेटिक सेल एड्रेस उनने कंप्लीट कर लिया। अब हम सबको सेलेक्ट करके क्या कर लेते हैं, एक कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगा देते हैं। तो यहाँ पे भी हम बोल सकते हैं ना, यहाँ पे भी तो कंडीशन लगा सकते हैं, जैसे ही इंडिया का हो तो ग्रीन हो जाए। तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे और कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाकर हम न्यू रूल लगाएंगे। न्यू रूल लगा के हम सेकंड नंबर के ऑप्शन में जाकर इक्वल टू कर देते हैं और यहाँ लिख देते हैं इंडिया। और जैसे ही वो इंडिया हो जाए तो यहाँ पे हमको कलर क्या दिख जाए, ग्रीन, डार्क ग्रीन दिखना चाहिए। ठीक है, ये देखिए दिख रहा है, और यहाँ ग्रीन दिख रहा है, इसका मतलब यहाँ भी ऑटोमेटिक ग्रीन आ जाना चाहिए। तो जो इंडिया का है वो क्या कर सकता है, वो जो है टैक्स पे कर सकता है। परंतु इंडिया का होगा और हर व्यक्ति टैक्स पे करेगा ये भी ज़रूरी नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पचास हज़ार सैलरी उसकी होनी चाहिए, इनकम होनी चाहिए हर महीने की। तो उससे क्या होगा, वो ही टैक्स पे करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो जैसे यहाँ देखें तो इसमें हमने सेलेक्ट करे और यहाँ पे न्यू रूल में जाकर सेकंड नंबर के रूल में हमने क्या करे हैं, इक्वल टू।
You can pay tax, इस प्रकार से ये रहेगा तो ही वो क्या होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए। और कौन सा ग्रीन, लाइट ग्रीन होना चाहिए। तो देखिए जहाँ जहाँ टैक्स पे किया गया है वो ही ग्रीन हुआ है। हालांकि जहाँ इंडिया का उसके सामने ग्रीन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि उसकी सैलरी पैंतीस हज़ार है, तो यू कांट पे टैक्स। तो जो भी यू कांट पे टैक्स है वो येलो कलर में हो जाना चाहिए। तो उसके लिए फिर से कर, जो कलर है उसको सेलेक्ट करो, मतलब जो सेल है, और न्यू रूल में जाए और सेकंड नंबर के ऑप्शन में जाकर हम कर देते हैं इक्वल टू, और यहाँ कर देते हैं क्या, अगर यू कांट पे टैक्स है, क्या है, यू कांट पे टैक्स, तो उसका कलर हो जाए लाइट येलो। कैसा हो जाए, लाइट येलो, ठीक है, ओके कर दो। तो देखिए एक ही व्यक्ति टैक्स पे नहीं कर सकता। और रॉन्ग कंडीशन वाले को सबको कर दो क्या, रेड। रॉन्ग कंडीशन को सबको कर दो, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाओ, न्यू रूल में जाओ, फॉर्मेट सेल मतलब जो format only cell that content, और इक्वल टू में जाओ और यहाँ लिखना है रॉन्ग कंडीशन। क्या लिखना है, रॉन्ग कंडीशन। रॉन्ग कंडीशन वाले को कर दो रेड, खतरे का निशान, ठीक है। ये देखिए मतलब वो यहाँ के नहीं है। मान लो ये व्यक्ति इंडिया का है, तो जैसे इंडिया का है तो यहाँ भी ग्रीन हो गया और यहाँ भी ग्रीन हो गया। इसका मतलब हमारी जो कंडीशनल फॉर्मेटिंग है वो काम कर रही है। तो इस हिसाब से हमने जो यहाँ पे क्या देखे हैं, कंडीशनल फॉर्मेटिंग कैसे करना वो भी देख लिए। दूसरी चीज़ टैक्स पेयर वाले में हमने जो है क्या देखे हैं, इफ़ कंडीशन को फिर से एक बार देख लिए हैं, मल्टीपल इफ़, यानी कि एक से अधिक इफ़ एक साथ लगते हैं तो उसे हम बोलते हैं मल्टीपल इफ़, यानी कि नेस्टेड इफ़. जैसे आप यहाँ देख सकते हैं एक इफ़ उसके अंतर्गत फिर इफ़ लगा। ऐसे इफ़ वाले जो फंक्शन है मतलब हम जो है आगे और देखने वाले हैं जब हम मार्कशीट बनाएंगे तो उससे क्या होगा, आपका जो इफ़ है वो मजबूत होता रहेगा धीरे धीरे। और जो आपकी सीट है वो कैसे बनाना है, मतलब आपको ध्यान रखना है जितनी भी सीट मैं बताऊंगा वो सीट को आपको कंप्लीट देखना है। जितनी भी सीट है उन सीट को आप देख लिए, इसका मतलब अब एक्सेल का कंप्लीट रिवीजन आपका हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, आप जो भी काम करते हो, नॉर्मली क्या होता है हम पढ़ते हैं तो हमको सिर्फ ऑप्शन पढ़ना होता है, परंतु जब हम काम करते हैं तो हमको उन ऑप्शन को कैसे यूज़ करना है वो देखना होता है। तो हमारा मुख्य टास्क जो है या मुख्य उद्देश्य जो है ऑप्शन को कहाँ यूज़ करना है वो पता होना चाहिए, ना कि ऑप्शन कैसे यूज़ होता है। तो वही हमको सीखना है यहाँ पे। तो इसलिए आपको सभी सीट को ध्यान से देखना है, एक भी सीट को स्किप नहीं करना है। तो उससे क्या होगा, दो ढाई घंटे लगेंगे, लगभग दो घंटे के आसपास, तो सभी सीट आपकी कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। दस के आसपास जो सीट है इनको आपने देख लिया, यानी कि आप, आपके पास एक्सेल का ब्रह्मास्त्र है, तो आप कहीं भी एक्सेल में काम कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। कंडीशनल फॉर्मेटिंग भी बताया और इफ़ कंडीशन भी। आप इसको प्रयोग करके देख रही, आप दो चार बार बनाकर देखिए तो उससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और बाद में लास्ट में हम जो है क्या करते हैं, प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं और हमारा प्रिंट प्रीव्यू एकदम झक्कास दिख रहा है। झक्कास बोले तो झक्कास, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये कंप्लीट बनाना देख लिया आपने। इसके पहले हमने कुछ सीट और देख लिए, आगे और कुछ सीट देखेंगे तो इस प्रकार आपकी एक एक सीट कंप्लीट हो जाएगी।